Welcome in all about exam YouTube channel. दोस्तों, जैसे कि आपको पता ही होगा कि आपके यूपी बीएड का एग्ज़ाम 9 अगस्त से प्रस्तावित किया गया है। कई बार कैंसिल होने के बाद आपका ये एग्ज़ाम 9 अगस्त को प्रस्तावित हुआ था, लेकिन अब इस एग्ज़ाम में अनेक तरह की बाधाएँ आ रही है और अनेक तरह की बातें यहाँ पे सूत्रों के मुताबिक पता चल रहा है। तो क्या आपका एग्ज़ाम 9 अगस्त को होगा या कैंसिल होगा, इन तमाम बातों को आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। हम लोग देखेंगे कि चूँकि ये एग्ज़ाम दो से तीन बार कैंसिल हो चुका है और इसमें लगभग साढ़े चार लाख कैंडिडेट एग्ज़ाम देने वाले हैं और छात्रों के बीच लगातार यहाँ पे एक तरह से कह सकते हैं कि सैड मूड हो चुका है छात्रों का। छात्र डिप्रेस्ड हो चुके हैं क्योंकि उनके कमेंट से लगता है लगातार छात्र कमेंट करते रहते हैं और जैसे हमने पिछले वीडियो बनाया था उस पर भी लगातार छात्रों ने कमेंट किया और लग रहा था कि वे डिप्रेस्ड हो रहे हैं वे एग्ज़ाम को लेकर के, क्योंकि माहौल ऐसा हो चुका है कि अभी देखें तो कोरोना लगातार बढ़ रहा है। भारत में अभी कोरोना लगभग दस लाख के पार पहुँच चुका है और इस दौरान एग्ज़ाम लेना यहाँ पे अभी मुमकिन नहीं लग रहा है। साथ ही देखें तो यूजीसी के जो गाइडलाइंस आए थे, यूजीसी गाइडलाइंस में कहा गया था कि एग्ज़ाम तो सभी फाइनल ईयर के लिए जाएंगे, जो फाइनल ईयर के यूनिवर्सिटीज़ एग्ज़ाम है इन ऑल इंडिया वो सब तो लिए जाएंगे, लेकिन उसमें जो गाइडलाइंस के अंतर्गत जो जारी किया गया था कि कोरोना जहाँ ज़्यादा केस अभी बढ़ रहा है, कोरोना इन प्रोग्रेस है, वहाँ पे एग्ज़ाम बिल्कुल नहीं कराया जाएंगे, वहाँ पे कोई अन्य जो यहाँ पे यूनिवर्सिटी अपना फैसला ले सकती है, ऐसा मामला वहाँ पे बताया गया था। जिसमें अभी देखें तो यूपी बिहार इस तरह के कैटेगरी में आता है क्योंकि यहाँ पे कोरोना अभी दिन प्रतिदिन तेज़ी से बढ़ रहा है, तो यहाँ पे एग्ज़ाम कराना अभी संभव नहीं है। लेकिन अभी जो सूत्रों के मुताबिक जो पता चल रहा है और यहाँ पे जो हमारे रजिस्ट्रार विनोद सिंह जी हैं, डॉक्टर विनोद सिंह जिन्हें आप जानते होंगे, और साथ ही जो हमारे बीएड परीक्षा समन्वयक प्रोफेसर अमिता वाजपेयी जी हैं, इनके द्वारा बहुत ही इंपॉर्टेंट बात कही गई है, तथ्यों को रखने का प्रयास किया गया है। इन तथ्यों को हम लोग देखेंगे इस वीडियो में, लेकिन उससे पहले मैं बता दूं, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए। और साथ ही मैं ये भी कहूँगा कि जो भी छात्र इस बार बीएड एग्ज़ाम देने वाले हैं और वो नए छात्र हैं या फिर पुराने भी छात्र हैं, चलेगा, वो दोनों ही प्रकार के छात्र, सभी प्रकार के छात्र जो इस बार बीएड एग्ज़ाम देने वाले हैं और इस बार एडमिशन के लिए जागरूक हैं, वो मेरे प्रीवियस वीडियो को जाकर ज़रूर देखें, प्लेलिस्ट में मिल जाएगा या फिर मेरे इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ पर से भी देख सकते हैं। या फिर आप देखें इस वीडियो के ऊपर राइट साइड में आई आई टाइप का एक आइकन दिया होगा, उस पर क्लिक करके देख सकते हो, उसमें भी वीडियो डाला हुआ है, क्योंकि वो वीडियो आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है। किस लिए? क्योंकि उसमें हमने आपका कैसे मेरिट बनता है, काउंसलिंग कैसे होता है, काउंसलिंग में आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, इन तमाम बातों को हमने बताया था। और ये आपको जानना इसलिए बेहद आवश्यक है क्योंकि सपोज़ अगर आपका एग्ज़ाम 9 अगस्त को होता है तो इसके बाद आपका जो रिज़ल्ट है और आपका काउंसलिंग का डेट पहले से घोषित कर दिया गया है, तो अगर इस टाइम पे होता है तो आपका आपको बहुत कम समय मिलेगा, जिसके कारण आप सभी डॉक्यूमेंट्स को प्रिपेयर रेडी नहीं कर पाएंगे और आपका एडमिशन इस बार रह सकता है, छूट सकता है। इस वजह से हमने वीडियो पहले आपको बताकर कितना फ़ी आपको लगता है, सभी डिटेल्स जितना हो सके हमने बताया है, तो उसे आप जाकर देख ले। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक और बात बता दूं कि हम आज इस वीडियो में कुछ जो छात्र हमारे हैं कमेंट करके लगातार कमेंट कर रहे हैं, उनके कमेंट को हम लोग देखेंगे कि कुछ हमारे छात्र हैं, कुछ यूपी बीएड प्रिपरेशन करने वाले छात्र हैं जो कमेंट करके अपने एग्ज़ाम के लेकर के अपने एग्ज़ाम को लेकर के प्रतिक्रिया को रख रहे हैं, प्रतिक्रिया व्यक्त कर रहे हैं और इसे हम लोग आज इस वीडियो में देखेंगे और उनके द्वारा जो पूछे गए प्रश्न है उनके माध्यम से आप सबों के डाउट क्लियर क्लियर करने का काम किया जाएगा। आज हम लोग उन सबों के बातों को इस वजह से देखेंगे क्योंकि अभी लॉकडाउन और कोरोना के कारण छात्र इधर उधर जा नहीं पा रहे हैं दूसरे छात्रों के संपर्क में। तो हम इस चैनल के माध्यम से, अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको और आप, आपके अन्य जो दोस्त हैं इस बार बीएड देने वाले हैं, चाहे वो आपका अलग डिस्ट्रिक्ट से हो, अलग जगह से हो, उनसे आपको कंटेक्ट कराएंगे इसी माध्यम से, क्योंकि ये अभी बेहद ज़रूरी है क्योंकि छात्र भी डिप्रेस हो चुके हैं और एग्ज़ाम को लेकर के उनके मन में तरह तरह की बातें आ रही है। तो आप भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जो आपको एग्ज़ाम के प्रति लग रहा है उसे आप बात को रख सकते हैं, प्रिपरेशन कैसे करना ये आप रख सकते हैं। हम आपको नेक्स्ट वीडियो में आपके बातों को फिर से इस वीडियो में रखेंगे और आपके अन्य जो फ्रेंड है उनके पास पहुंचाने का काम करेंगे। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं, जो मेन मोटिव है हम लोग उसको डिस्कस करते हैं। दोस्तों तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो हमारे रजिस्ट्रार हैं यूपी बीएड एग्ज़ाम के रजिस्ट्रार डॉक्टर विनोद सिंह, जिनका आप नाम जानते होंगे। इन्होंने परीक्षा केंद्र की सूची मांगी थी, जिसमें आपको कुछ दिन पहले आपको पता होगा कि कुछ दिन पहले परीक्षा की सूची लगभग ग्यारह सौ तैयार की गई थी और इस ग्यारह सौ सूची को यहाँ पे सभी जगह से, सभी एग्ज़ाम सेंटर से उनका कन्फर्मेशन मांगने की बात कही गई थी। तो इसमें कुछ जो हमारे जो एग्ज़ाम सेंटर्स हैं जहाँ पिछले वर्ष भी परीक्षा केंद्र बनाए गए थे, वो साफ तौर पे इनकार कर दिए। उन्होंने साफ तौर पे ये इनकार कर दिया कि हमारे यहाँ एग्ज़ाम सेंटर्स नहीं बनाए जाएंगे, जिसके कारण साढ़े नौ सौ के करीब में, साढ़े नौ सौ सत्तर इस तरह करके नौ सौ साठ सत्तर जो एग्ज़ाम सेंटर्स की सूची है, जो यहाँ पे सूची प्रदान किया गया था रजिस्ट्रार डॉक्टर विनोद सिंह को, जो इन्होंने इस सूची को जा कर के प्रोफेसर जो अमिता वाजपेयी है, बीएड परीक्षा के समन्वयक हैं अभी इस साल, क्योंकि इस साल आपके यूपी के यूनिवर्सिटी आपकी एग्ज़ाम ले रही है और सारे प्रिपरेशन कर रही है, तो जो प्रोफेसर अमिता बाज अमिता वाजपेयी जी हैं, इनको यहाँ पे जो हमारे डॉक्टर विनोद सिंह है, इन्होंने प्रस्तुत करने का काम किया सभी सूची को, लगभग नौ सौ साठ सत्तर सूची को। लेकिन अभी भी हम देखें तो लगभग डेढ़ सौ के करीब में सूची अभी एग्ज़ाम सेंटर्स का सूची आना बाकी है, जिसके कारण जो प्रोफेसर अमिता वाजपेयी है उन्होंने कहा था कि एग्ज़ाम सेंटर्स कम नहीं होने चाहिए, क्योंकि एग्ज़ाम सेंटर्स अगर कम होता है तो एग्ज़ाम कराना बेहद मुश्किल हो जाएगा। क्योंकि अभी देखें तो कोरोना के कारण एग्ज़ाम सेंटर्स में प्रत्येक एग्ज़ाम सेंटर्स पे आधे से भी कम छात्र को वहाँ पे व्यवस्था कराना है। मतलब प्रत्येक सेंटर से पिछले साल की अपेक्षा कम छात्र ही उपलब्ध रहेंगे, क्योंकि ज़्यादा भीड़ नहीं हो इसके कारण। और जो you see guidelines है, you see guidelines जैसे कि हमने बताया आपको कि you see guidelines आप पढ़िएगा अच्छे से, उन्होंने चार पाँच पेज का गाइडलाइंस जारी किया था, उसमें बताया था कि एग्ज़ाम तो सब जगह लिया जाए, लेकिन जो हमारे पीक वाले जो स्टेट्स हैं वहाँ पर पीक वाले जहाँ पोजीशन है, जहाँ पीक कोरोना पीक पर है, बढ़ रहा है, लगातार तेज़ी से बढ़ रहा है, तो वहाँ पे एग्ज़ाम नहीं लिया। और इसी अभी पीक वाले पोजीशन में यूपी और बिहार है, जैसे हमने बताया आपको। तो इसीलिए एग्ज़ाम सेंटर्स अधिक से अधिक मात्रा में कहने की बात यहाँ पे जो हमारे पर बीएड परीक्षा समन्वयक प्रोफेसर अमिता वाजपेयी है, इन्होंने कहा था। लेकिन अभी भी हम कहें तो आज तक भी अभी तक लगभग क्योंकि ग्यारह सौ सेंटर्स अभी फाइनलाइज नहीं हो पाए हैं। तो अभी समय है, अभी हम देखें तो अभी समय है, लेकिन अब दूसरी बात आ रही है कि लॉकडाउन की। तो अभी देखें तो यूपी में मिनी लॉकडाउन एक तरह से लागू है, सैटरडे और संडे को आप सबको पता होगा। और हमारा एग्ज़ाम जो नौ अगस्त को पड़ रहा है, इन्हीं दिनों पड़ रहा है, तो क्या ये एग्ज़ाम होगा? हम आपको बताएँ कि ये जो लॉकडाउन लगा है आपको अनिश्चित काल के लिए नहीं लगा है। आपका ये लॉकडाउन कर दिया जाएगा, उस दिन लॉकडाउन हटा दिया जाएगा जब जिस दिन से केसेस कम होने शुरू हो जाएंगे। तो अब यही वेट करना है आपको कि कब आपका केसेस कम होता है, क्योंकि ये बेहद इम्पोर्टेंट है और जब तक ये केसेस कम नहीं होंगे तब तक आपका एग्ज़ाम लेना असंभव है। अब हम आपको देख रहे हैं आपके जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट्स जो हम अभी लगातार कमेंट करके तरह तरह के यहाँ पे अपने बातों को व्यक्त कर रहे हैं, उन बातों को देख लेते हैं। उसके बाद हम लोग आपके एग्ज़ाम प्रिपरेशन की बात करेंगे, कैसे क्या करना है। यहीं पर देखें हम तो आप यहाँ पे होम स्क्रीन पे देख सकते हैं शुभम बंसल, शुभम बंसल ये स्टूडेंट्स है यूपी के, यूपी बीएड के इस बार प्रिपरेशन एग्ज़ाम देने वाले हैं। और इनको डाउट है कि हम एग्ज़ाम सेंटर चेंज करना चाहते हैं, तो इनको हम बता दें कि आपका एग्ज़ाम सेंटर अब चेंज नहीं हो सकता, क्योंकि यूपी बीएड में लखनऊ यूनिवर्सिटी ने पहले ही आपको कुछ डेट प्रोवाइड कराए थे, जिस डेट के अंतर्गत आप एग्ज़ाम सेंटर्स को चेंज कर सकते थे। लेकिन अब ये एग्ज़ाम सेंटर चेंज करने का डेट बिल्कुल ख़त्म हो गया। आपको बता दें आपकी जानकारी के लिए कि लगभग एक लाख दस हज़ार छात्रों ने एग्ज़ाम सेंटर्स चेंज करने का भी काम किया था ऑनलाइन, क्योंकि आपके एग्ज़ाम में साढ़े चार लाख के करीब छात्र बैठे हैं और इनमें ऑलरेडी छात्रों ने एग्ज़ाम सेंटर चेंज करने का अपना प्रावधान पूरा कर लिया है। अब आपका डेट ख़त्म हो चुका है, अब आप एग्ज़ाम सेंटर चाह कर भी नहीं चेंज कर सकते हैं, इसके लिए सॉरी। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख रहे होंगे नित्यानंद पटेल, इनको इनका मानना है कि एग्ज़ाम अब सितंबर में हो, तो हो सकता है कि आपकी बात सही हो सकती है, क्योंकि नौ अगस्त अगर एग्ज़ाम एक मंथ और डिले होता है तो एग्ज़ाम सितंबर में हो सकता है, क्योंकि अभी फ़िलहाल देखें तो सिचुएशंस क्लियर नहीं लग रहा है, क्योंकि अगर एग्ज़ाम देने अगर आप जा रहे हो तो तरह तरह की दिक्कतें आएगी। क्या आप नौ अगस्त को एग्ज़ाम देने जा पाओगे, क्योंकि सभी जगह लॉकडाउन उस दिन रहेगा। इन तमाम बातें हैं। और देखते हैं नेक्स्ट आपको दिख रहा होगा यशिका शर्मा, आशीष सिंह, ज्योति प्रजापति, रोहित प्रजापति, राज पंडित, इस तरह करके नाम है इनका। शिव शक्ति, इनका कहना है, अभी इनको देखिए, नेक्स्ट है शिव शक्ति, इनका मानना है कि मेरिट के अनुसार प्रवेश दे। तो ये अभी तक तो कोई ऐसा बात नहीं कहा गया है, लेकिन आगे क्या कहा जा रहा है, आपका भी बात सही है, लेकिन मेरिट पे ये एक तरह का एंट्रेंस एग्ज़ाम बेस्ड है। आपका ये बीएससी एडमिशन नहीं हो रहा है, आपका बीए बीएससी में एडमिशन नहीं हो रहा है कि आपको मेरिट बेस्ड आपका प्रवेश दे दिया जाए, लेकिन ये एक तरह का एंट्रेंस एग्ज़ाम है, इसमें साढ़े चार लाख छात्र प्रिपेयर कर रहे हैं। अगर इनको एंट्रेंस के आधार पे एडमिशन नहीं दिया जाए तो एक तरह का न्याय ही होगा। तो इसलिए मेरिट के आधार पर एग्ज़ाम नहीं बल्कि एंट्रेंस पेपर के एग्ज़ाम पे एडमिशन होना चाहिए, ऐसा मेरा भी मानना है। आपका कैसे क्या मानना है, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बोल सकते हैं। क्या शिव शक्ति जी द्वारा बताई गई बात मतलब आपके लिए अच्छा है, आपको अच्छा लग रहा है तो हाँ लिखिए या फिर नहीं लिखिए, या फिर जो आपको लिखना है कमेंट करके लिख सकते हैं। और दोस्तों आपको भी क्या लग रहा है इस एग्ज़ाम को लेकर के, आप भी कमेंट में ज़रूर कमेंट कीजिए, क्योंकि आप अभी किसी भी छात्र से डायरेक्ट इंटरेक्ट नहीं कर रहे हैं, तो हम आपको अपने चैनल के माध्यम से छात्रों की बात एक दूसरे छात्रों तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं। और दोस्तों आपको मैं एक बार फिर से बता दूं कि अगर आपका जो एग्ज़ाम कैंसिल होता है या फिर कैंसिल नहीं होता है, इसके बारे में आपका फाइनल जो नोटिफिकेशन है वो इसी मंथ यानी कि जुलाई के अंतिम सप्ताह में डिक्लेयर कर दिया जाएगा, क्योंकि आप देखें तो इस बार अभी एडमिट कार्ड आना बाकी है और अन्य प्रोसेस यहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर्स एडमिट कार्ड के पहले यूपी बीएड ने बताया था, यूपी यूनिवर्सिटी ने कहा था कि हम आपको एग्ज़ाम जो के सेंटर से उसकी सूची पहले प्रोवाइड करा देंगे, क्योंकि छात्रों को दिक्कत ना हो इस वजह से। तो इस वजह से हम कह सकते हैं कि फोर्थ वीक या फिर थर्ड वीक के लास्ट में, इसी वीक में या फिर अगले वीक में आपका आ सकता है नोटिफिकेशन, और अभी नहीं आता तो फोर्थ वीक में तो आपका पक्का नोटिफिकेशन जुलाई में आ जाएगा। तो आज इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स। वीडियो कैसा लगा आप कमेंट कीजिए, और आपका एग्ज़ाम के प्रति क्या मानना है, क्या आपका अवधारणा है, इसे आप कमेंट कर सकते हैं। और कैसे प्रिपरेशन करना है, अब क्या करना होगा अगर एग्ज़ाम डेट डिले होता है तो आपको कैसे प्रिपरेशन करना होगा, आपको नेक्स्ट वीडियो में अच्छी तरह से बताएंगे। तो आप आपको आप अपने बातों को रख सकते हैं इस चैनल पे, हम आपको नेक्स्ट वीडियो में वादा करते हैं कि आपके बातों को हम अपने चैनल के माध्यम से बताएंगे छात्रों को। तब तक के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में इतना ही।